जेनरली क्या होता है दोस्तों बहुत बार हम लोग सोचते हैं कि चलो कुछ फिश रखते हैं तो फिश रखने के लिए क्या क्या जरूरी है सबसे ज्यादा जरूरी है एक एक एकुडियम का जिसके अंदर हम लोग पानी डालते हैं और फिर फिल्टर तो कोई भी हम लोग फिल और फिर हम लोग सोचते के चलो कुछ fish अब इसमें डाल देते हैं तो यहाँ पर एक बड़ा गलती हम लोग कर देते हैं हमेशा याद रखिएगा fish पहले choose करना है उसके बाद aquarium and then filter ऐसा क्यूं? क्यूंके आपका fish decide करेगा कौन सा size का aquarium चाहिए और कौन सा filter आपको लेना है दोस्तों इस वीडियो में filter के बारे में में थोड़ा बात करूंगा क्यूंके हर एक fish का अलग-अलग filtration system होता जैसा monster group यह group में हम लोग अगर divide करें तो एक होता है थोड़ा hard fish एक होता है soft fish अगर आप एरवानों को ले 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 पैरोट ले ले आसकर फ्लाड हॉन पिकॉप वास स्टिंग्रेज यह सब जो थोड़ा monster वराइटी का फिश है यह सब community में रहता है इसमें आप power filter top filter with flow जो flow आताय पानी में वह आप use कर सकते हैं लेकिन अगर आप flow यूज नहीं कर सकते हैं मतलब तब power filter आप यूज नहीं कर सकते हैं top filter अगर करेंगे तो top filter का flow आपको बंद करना परेगा या फिर आपको sponge filter लगाना परेगा या फिर आपको canister लगाना परेगा अब देखिए जैसा goldfish goldfish में अगर आपके पास imported breed है तो you can use high filtration with flow अगर आपके पास Indian breed है तो आपको हलका सा filtration देना परेगा aviation हलका होना चाहिए नहीं तो fish को problem होगा तो filter आप कौन सा choose करेंगे fish खरिदने से पहले decide कीजिए और उस हिसाब से हम लोगों के साथ communicate कीजिए all over India shipping चालू है अगर आपके pin code में delivery possible है तो home delivery आपको आपके घर बेटे मिल ज filter हो power filter हो या फिर आपका power filter का head में कोई गोलमाल हुआ है तो वह भी आपको delivery मिलेगा तो communicate कीजिए जो screen पे दिया हुआ number है 9836515451 we will definitely guide you about the filtration system